बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, Assalam o Alikum, welcome to my kitchen. आज मेरे किचन में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सा coffee cake बन रहा है। और बिलीव मी कि अगर आप एक दफ़ा इसको जब ट्राई करेंगे तभी आप जान पाएंगे कि ये कितना delicious और कितना tasty cake बन के तैयार हुआ है। और जब आप इसको बनाएंगे तो आपके घर वाले यकीन ही नहीं कर पाएंगे कि ये आपने घर में बनाया है, क्योंकि इसका टेस्ट बिल्कुल बेकरी के जैसे बनेगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी इस रेसिपी को। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो बिल्कुल बेकरी स्टाइल coffee cake बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है और इसके अंदर अब मैं ऐड करूँगी मक्खन। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ कप मक्खन लिया है। मक्खन डालने के बाद मैं इसको थोड़ा सा बीट कर लूँगी ताकि मक्खन जो है वो क्रीमी सा हो जाए थोड़ा सा। तो बस एक ही मिनट मैं इसको बीट करूँगी। मक्खन को मैंने अच्छे से बीट कर लिया, ये अच्छे से सॉफ्ट और क्रीमी सा हो गया। अब इसके अंदर मैं थ्री फोर्थ कप के बराबर डालूँगी ब्राउन शुगर। आप चाहें तो हाफ़ ब्राउन शुगर और हाफ़ जो है वो वाइट शुगर डाल सकते हैं, और चाहें तो सिर्फ वाइट शुगर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ब्राउन शुगर का इस्तेमाल कर रही हूँ। और ब्राउन शुगर डालने से इस केक का जो टेस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अब इसको भी मैं मक्खन के साथ थोड़ा सा बीट करूँगी। तकरीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए मैं इसको बीट कर लूँगी। थोड़ा सा बीट करने के बाद साइडों से मैं साफ़ कर लूँगी इस तरीके से। उसके बाद इसको मैं दोबारा से बीट करूँगी। तो तकरीबन डेढ़ से दो मिनट के लिए मैंने इसको बीट किया है। अब इसके अंदर मैं वन टीस्पून के बराबर डालूँगी वनीला एसेंस और दो खाने के चम्मच भर के इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ मिल्क पाउडर। तो ये भी इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी। अब इन दोनों चीज़ों को भी मैं अच्छे से बीट करूँगी ताकि ये दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो अब इसके अंदर जाएंगे अंडे। तो यहाँ पर मैंने तीन अदद अंडे लिए हैं जो रूम टेम्परेचर पर हैं। तो एक एक करके मैं इसमें अंडा शामिल करूँगी और इसको फेंटती जाऊँगी। दूसरा अंडा भी इसमें शामिल कर दूँगी, तीसरा भी ऐड कर दिया मैंने अंडा। अब तीनों अंडों को मैं बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी। बहुत अच्छा सा क्रीमी सा टेक्सचर बन जाएगा इनका। ये देखिए। तो बीटर वाला काम अब ख़त्म हुआ, इसको मैं एक तरफ रखूँगी और ये जो साइड्स हैं इसको मैं साफ़ कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक छन्नी ले ली है और इसके अंदर अब मैं डालूँगी एक कप के बराबर मैदा। तो मैदा मैंने शामिल कर दिया छन्नी में। साथ ही इसके अंदर जाएगा एक चाय का चम्मच भर के बेकिंग पाउडर। अब दोनों चीज़ों को मैं अच्छे से छान लूँगी।
तो दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे से छान लिया। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी नमक। तो दो चुटकी मैंने नमक ऐड की है इसके अंदर। अब सारी चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर हमें स्पैचुला की मदद से ही सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो मिक्स करने हैं। तो ये देखिए इस तरीके से मैं फ़ोल्ड कर रही हूँ उसको। तो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई हैं। जो हमारे केक का बैटर है वो बिल्कुल रेडी है। ये देखिए, तो इसको मैं एक तरफ रख देती हूँ। और यहाँ पर मैंने केक टिन ले लिया है, तकरीबन छः इंचज़ का ये केक टिन है। इसको मैंने ग्रीस कर लिया ऑयल के साथ और मैंने बीच में पाँच मिनट पेपर भी लगा दिया है। अब सारा जो हमारा केक का बैटर है वो इसके अंदर डाल देंगे हम। तो ये देखिए सारा बैटर मैंने इसमें डाल दिया। इसको मैं थोड़ा सा सेट कर लूँगी इस तरीके से। उसके बाद टैप करूँगी दो से तीन दफ़ा।
तो चलिए अब इसको हम बेक कर लेते हैं। अगर आप पतीली में इसको बेक कर रहे हैं तो प्री हीटेड पतीली में पहले एक मिनट के लिए आप इसको तेज़ आंच में रखिएगा। उसके बाद आंच को आप हल्का कर दीजिएगा और हल्की आंच में इसको 30 से 35 मिनट के लिए बेक कर लीजिएगा। और अगर आप अवन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो प्री हीटेड अवन में 180 सेल्सियस पर तकरीबन 25 से 30 मिनट के लिए इसको आप बेक कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट से हम अपने केक को बेक कर लेते हैं। तो जब तक हमारा केक बेक होता है तब तक हम यहाँ पर फ्रॉस्टिंग तैयार करते हैं coffee की। तो यहाँ पर मैंने एक खाने का चम्मच भर के coffee पाउडर ले लिया और इसके अंदर मैं एक टीस्पून के बराबर डालूँगी पानी। अब इन दोनों चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि coffee जो है वो अच्छे से घुल जाए इसके अंदर। ये देखिए, तो गाढ़ा सा ये पेस्ट तैयार हो गया coffee का। इसको मैं एक तरफ रख देती हूँ। और एक और बाउल में मैंने ले लिया मक्खन। तो यहाँ पर मैंने एक कप मक्खन लिया है। इसके अंदर मैं ऐड करूँगी सवा कप पीसी हुई चीनी। तो थोड़ी थोड़ी करके मैं इसमें डालूँगी और साथ साथ इसको मैं बीट करती रहूँगी। तो कैस्टर शुगर ऐड करने के बाद हम इन दोनों चीज़ों को इतना बीट करेंगे कि ये एक क्रीमी सी शक्ल आ जाए इसमें। तो ये देखिए थोड़ी सी मैं और ऐड करूँगी चीनी इसमें। थोड़ी थोड़ी करके हम चीनी ऐड करेंगे और साथ साथ बीट भी करते जाएंगे। तो बाकी की चीनी भी इसमें मैं ऐड कर दूँगी। इसको भी अच्छा सा बीट कर लूँगी। हमने इन दोनों चीज़ों को इतना बीट करना है कि बहुत अच्छा सा क्रीमी सा इसमें टेक्सचर आ जाए। तो ये देखिए दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं, बहुत ही अच्छा सा इसमें क्रीमी सा टेक्सचर आ गया है। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी लेमन जूस। तो एक चाय का चम्मच मैं इसके अंदर लेमन जूस ऐड कर रही हूँ। इसको भी मैं मिक्स करूँगी।
इसको भी मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। तो ये देखिए कितनी ये जो फ्रॉस्टिंग है डबल साइज़ में हो गई है और कितनी क्रीमी हो गई है। तो बस इस टाइम पे आकर इसके अंदर हम coffee ऐड करेंगे जो हमने अभी घोल के रखी हुई थी। तो ये सारी की सारी coffee जो है मैं इसमें ऐड कर दूँगी। इसको भी अच्छे से बीट करूँगी। बहुत ही ज़बरदस्त सी ये फ्रॉस्टिंग तैयार हो रही है। coffee फ्रॉस्टिंग बहुत ही delicious होती है। तो ये देखिए फ्रॉस्टिंग हमारी बिल्कुल रेडी है। अब बीटर को मैं एक तरफ़ रखूँगी और ये सारे जो किनारों में लगी हुई है फ्रॉस्टिंग हमारी, इसको मैं एक तरफ़ कर दूँगी सारी इस तरीके से। तो फ्रॉस्टिंग हमारी बिल्कुल रेडी है, इसको एक तरफ़ रख देते हैं और अब हम अपनी केक की तरफ नज़र मारते हैं। तो ये लीजिए ज़बरदस्त सा हमारा केक भी रेडी है बिल्कुल। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से कुक हो गया। अब इसको मैं इसी मोल्ड में रहने दूंगी। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा बिल्कुल तो फिर मैं इसको डी मोल्ड करूँगी। तो केक हमारा बहुत अच्छे से ठंडा हो गया। अब इसको हम डी मोल्ड कर लेते हैं। तो ये देखिए कितना ईज़िली केक हमारा बाहर आ गया है और आप देख रहे होंगे कितना ज़बरदस्त सा कलर आया है इसमें। अब जो ये सारा पार्चमेंट पेपर है ये मैं उतार दूँगी और ये अब देखें कितना ईज़िली उतर रहा है। अब केक को मैं दरमियान में से कट करूँगी। तो केक को मैंने कट कर दिया दो हिस्सों में। अब इसके ऊपर मैं फ्रॉस्टिंग डालूंगी जो अभी हमने तैयार की थी। तो ये देखिए सारी फ्रॉस्टिंग मैं अच्छे से फैला के डाल लूँगी दरमियान में। उसके बाद दूसरा पीस भी मैं उसके ऊपर रखूँगी और उसके ऊपर भी अच्छे से फ्रॉस्टिंग लगाऊंगी फैलाकर और इस तरीके से मैं घुमाते हुए चारों तरफ से अच्छे से इसके ऊपर कवर कर दूँगी। तो क्रीम हमने सारी लगा दी है इसके ऊपर। अब यहाँ पर मैंने एक स्क्रैपर ले लिया और इसकी मदद से इसके ऊपर मैं डिज़ाइन बनाऊंगी जिस तरीके से coffee cake में बना होता है। अगर आपके पास ये मौजूद नहीं है तो आप कांटे की मदद से भी इसका डिज़ाइन बना सकते हैं। इसी तरीके से मैं ऊपर से भी इसका डिज़ाइन बनाऊंगी। तो ज़बरदस्त हमारा coffee cake बन के रेडी है।
तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप मेरी इस रेसिपी को। तो मैं कट करके भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना ये delicious और कितना ये टेम्पटिंग लग रहा है।
ये देखिए, तो शाम की चाय के साथ भी आप इसको बना के इंजॉय कर सकते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप इसको। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर पहली दफ़ा मेरे चैनल पे आए हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। साथ ही मेरे फेसबुक और इंस्टाग्राम के पेज को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।